हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको जल्दबाजी और आपको चटपटा बनाना चाहते हैं तो आज हम ऐसे चटपटे नाश्ते की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। सिर्फ एक कप बेसन से बनने वाले इस नाश्ते की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर से ट्राई करना। तो यहाँ पे हमने एक कप बेसन ले लिया है, आप चाहें तो इसको ज़्यादा भी ले सकती हैं। साथ ही में इस नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए अब हम इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को आप इस तरह से काट कर ही डालिएगा। साथ ही में एक इंच अदरक का टुकड़ा, एक चुटकी हींग डाली है। अब डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और साथ ही में अब इसमें बेसन में हल्का सा कलर देने के लिए हम डालेंगे हल्दी पाउडर। ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ कलर देने के लिए ही डालना है। अब हमने यहाँ पे उसी कप से ले लिया है पानी, जिस कप से हमने बेसन लिया था उसी कप से हम इसमें पहले एक कप पानी डालेंगे, उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से हम ऐड कर देंगे। अब हम बैटर को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने बैटर को बनाकर तैयार कर लिया, एकदम फाइन बैटर हमारा जो है बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसको इस तरह से बॉल में निकाल लेंगे। यहाँ पे हमारा बैटर थोड़ी गाढ़ा है। अब हम इसमें आधा कप पानी और ऐड करेंगे। टोटल यहाँ पे हमको डेढ़ कप पानी की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे हमने आधा कप पानी इस जार में डाल दिया ताकि हमारा बेसन भी क्लीन हो जाए।
अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
अब इस नाश्ते को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसमें आधा कप दही का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन आपकी दही एकदम खट्टी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमने नींबू का ही इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे हमने सारे रस को इसमें डाल दिया है। आप पहले नींबू के बीज को हटा दीजिएगा, उसके बाद ही इसमें ऐड कीजिएगा। तो अब हम रस को इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो मैं आपको आगे बताऊंगी कि आपका बैटर किस तरह से होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला होना चाहिए ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे हम चम्मच को इस तरह से उल्टा करेंगे तो हम इसके बीच में इस तरह से लाइन बनाएंगे तो आपस में बेसन जॉइंट नहीं होना चाहिए। ठीक इसी तरह से आपका भी बैटर होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा बैटर जो है परफेक्टली बनकर तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे हमने ले ली एक थाली। इस तरह से फ्लैट थाली होनी चाहिए आपकी भी। तो थाली को हम तेल से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने थाली को इस तरह से ग्रीस कर लिया है। अब यहाँ पे जो हमने बैटर बनाया है उसको हम एक चम्मच इसमें इस तरह से डालेंगे और इस तरह से फैला देंगे। तो यहाँ पे हमने थाली में एक चम्मच बैटर इस तरह से डाल दिया है। ठीक इसी तरह से भी आपको डालना होगा, इस तरह से पतला रहना चाहिए आपका भी। तो चलिए अब हम चलते हैं इसको पकाने के प्रोसेस में। इसको पकाने के लिए यहाँ पे हमने गैस में एक कढ़ाई रख दी है। इसमें हमने दो गिलास पानी डाल दिया है। साथ ही में इसके ऊपर इस तरह से छन्नी रख दी है। अब हम छन्नी को इस तरह से रख देंगे। अब यहाँ पे जो हमने बैटर वाली थाली ली है उसको हम इस तरह से रखेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से थाली रख दी है। अब हम इसको इस तरह से ढक देंगे और इसको दो मिनट के लिए इस तरह से पकने देंगे। तो यहाँ पे हमारे दो मिनट हो चुके हैं। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं। थाली को हम इस तरह से हटा देंगे। तो यहाँ पे हमने थाली को हटा दिया है। आप देख ही पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमारा बैटर जो अच्छी तरह से पककर तैयार हो गया है। अब हम इसको सावधानी से इस तरह से प्लेट को बाहर निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे हमने थाली को इस तरह से निकाल लिया, इसको हमने हल्का ठंडा कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने ले लिया नाइफ़। नाइफ़ की मदद से हम इसके किनारों को इस तरह से छुटा देंगे। अब हम इसको इस तरह से बीचों बीच कट लगाएंगे। अब हम इसके इस तरह से रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारा रोल बनकर तैयार हो रहे हैं। ठीक इसी तरीके से हम बाकी के रोल को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए हम दूसरी बार भी इस तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने थाली को सीधा छन्नी के ऊपर ही रख दिया है। अब हम इसमें चम्मच की मदद से इस तरह से बैटर डालेंगे और इस तरह से फैला देंगे। तो यहाँ पे हमने बैटर को इस तरह से फैला दिया है। अब हम इसको भी ढक देंगे और दो मिनट के लिए इसको भी पकने देंगे। तो यहाँ पे हमारे दो मिनट हो चुके हैं, ये भी अच्छी तरह से पककर तैयार हो गया है। अब हम इसको भी इस तरह से निकाल लेंगे और सेम रोल हमने जैसे पहले बनाए थे और ठीक उसी तरीके से हम इसके भी रोल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सभी रोल को बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको तड़का देने के लिए यहाँ पे हमने रख दिया तड़का पैन। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून ऑयल। तो ऑयल को गर्म होने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। तो यहाँ पे जीरा को थोड़ी तड़कने देंगे। साथ ही हम डालेंगे आधा चम्मच राई और आठ से दस कड़ी पत्ते। इन तीनों चीज़ को हम तड़कने देंगे। तो यहाँ पे हमारा तड़का जो है बनकर तैयार हो गया है। अब इस तड़के को गर्मा गर्म हम डाल देंगे रोलों के ऊपर जो हमने बना के रखे हैं। अगर आप तड़का नहीं लगाना चाहते तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं। खाने में वैसे भी अच्छी लगेगी। अगर आप तड़का लगा देंगे तो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो यहाँ पे हमने तड़का इसमें डाल दिया है। तो लीजिए यहाँ पे हमारे तैयार है सुपर टेस्टी नाश्ता। आप जल्दबाजी में एक बार इस नाश्ते को बनाकर ज़रूर देखिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।